Hii friends, welcome और welcome back to my channel Neha's kitchen. मैंने अमेज़न से एक प्रोडक्ट मंगाया था, ये है paneer maker. तो चलिए देख लेते हैं प्रोडक्ट कैसा है और उसको कैसे यूज़ करते हैं। मैंने ये भी दिखाया है इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो मैंने ये स्क्वायर शेप में मंगाया है, इसमें राउंड शेप में भी आते हैं और साइजेस में भी आते हैं। तो मेरा साइज़ है थ्री, आप साइज़ अपने चॉइस के अकॉर्डिंग मंगा सकते हो। तो मुझे यहाँ पे एक बॉक्स रिसीव हुआ है, उसमें एक प्लेट है और ऊपर एक कवर करने के लिए भी प्लेट है। तो चलिए वीडियो में आगे देखते हैं इसको कैसे यूज़ करना है। तो पहले मैं यहाँ पनीर बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे दूध लिया है और इसको अच्छे से बॉईल कर लेना है आपको बीच बीच में चलाते हुए। आपको दूध बॉईल आने के बाद ही फाड़ना है, तो आपको बीच में चलाते रहना है ताकि इस पर कोई भी मलाई ना जमा हो। तो देखिए हमारा बॉईल आ चुका है। तो मैं इसमें पाउडर डाल रही हूँ, मिल्क इलेक्ट्रिफिकेशन पाउडर है ये, इसको छन्ना बनाने वाला पाउडर भी बोलते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें लेमन जूस का यूज़ कर सकते हो या फिर फिटकरी का यूज़ कर सकते हो। तो उसको अच्छे से इसमें मिलाते रहना है और धीरे-धीरे अपने आप कडल हो जाएगा। आप लेमन जूस भी डालोगे तो आपको इसमें पोर करना है लेमन जूस और उसको स्टीर करते रहना है ताकि हमारा दूध अच्छे से कडल हो जाए। तो देखिए कडल हो चुका है। तो आप चलिए इसको सेट कर लेते हैं। तो सेट करने के लिए पहले मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, ऊपर बड़ा सा छन्नी ले लिया है और उसके ऊपर मैं रखूँगी paneer maker. मैंने छन्नी इसलिए रखा है ताकि जो भी एक्सेस पानी हो नीचे गिर जाए। तो अभी paneer maker में सारा पनीर को डाल लेना है। थोड़ा थोड़ा पनीर का जो टुकड़ा रहेगा छन्ने से हल्का हल्का बाहर आ सक आ जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अब पूरा इसमें डाल लिया है। अब हम उसको थोड़ा ठंडा पानी से ठंडा कर लेंगे, उसके बाद ही इसको सेट करेंगे। जैसे हम कपड़े में सेट करते हैं सेम वही प्रोसेस है, बस इसमें स्क्वायर शेप में बनता है। तो हम कोई भी पनीर टिक्का बनाते हैं या फिर इसको मैरिनेट करके कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो क्या शेप प्रॉपर आता है, कोई भी वेस्ट नहीं होता है। राउंड में अगर हम स्क्वायर निकालेंगे तो साइड का वेस्ट हो जाता है, इसलिए ये काफ़ी सही है पनीर बनाने के लिए, मुझे तो बेस्ट लगता है। और इसका जो भी एक्सेस पानी है नीचे छंदे से ही निकलते रहता है। आपको इसको सिंपली अच्छे से स्प्रेड कर लेना है हर जगह और इसको कवर करके कोई भी भारी चीज़ से इसको रख देना है एक दो घंटे के लिए, ताकि जो भी एक्सेस पानी है ये निकल जाए छंदे से। तो देखिए धीरे धीरे पानी अपने आप नीचे गिरते रहेगा। आप इसको टू आवर्स के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो इसको टू आवर्स के बाद अभी चेक कर लेते हैं कि सेट हुआ है कि नहीं। तो आपको कवर हल्के से हटाना है, थोड़ा सा चिपक जाता है ये इसमें, तो थोड़ा प्रेशर लगता है। तो देखिए सेट हो गया। बस आपको सिंपली नीचे से प्लेट को पुश करना है तो पूरा पनीर आपका आराम से निकल जाएगा। तो देखिए पनीर हर तरफ से बराबर जमा है। तो अब इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और उसको यूज़ करने से पहले मैं इसको थोड़ा देर फ्रिज में रख देती हूँ ताकि अच्छे से सेट हो जाए, उसके बाद ही उसको यूज़ करती हूँ। तो आपको ये प्रोडक्ट पसंद आया है और आपको परचेज़ करना है तो आपको इसका परचेस लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर हिट कीजिएगा। Thank you for watching.